हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya excellent YouTube channel पे। साथियों आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है कट ऑफ के ऊपर होने वाली, जिसे कि आप सभी को मालूम है डब्ल्यूसीआर की तरफ से अर्थात वेस्ट सेंट्रल रेलवे की तरफ से एक नया वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया, जिसके बारे में कल मैंने आपको एक वीडियो के माध्यम से जानकारी दिया था वेस्ट सेंट्रल रेलवे की तरफ से, जिसमें केवल आईटीआई के छात्र ही फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें पोस्ट पच्चीस सौ इक्कीस है। पच्चीस सौ इक्कीस यहाँ पर सीट आपको खाली देखने को मिल जाती है और इसमें केवल आईटीआई के छात्र ही फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और ये मेरिट पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। लेकिन आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है ये कट ऑफ के ऊपर होने वाले हैं कि यदि आप रेलवे में अप्रेंटिसशिप के तौर पे फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो आपका जो कट ऑफ है वो कितना जा सकता है, यदि आपका मेरिट लिस्ट में नाम आना चाहिए तो कितना परसेंटेज होना चाहिए, और यदि आप दसवीं में साठ परसेंट पाएँ और आईटीआई में अस्सी परसेंट पाएँ तो कैसे आपका मेरिट बना जाता है, ये भी आपको जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को आप बिल्कुल पूरा देखिएगा, तभी आपको पूरी जानकारी समझ में आने वाली है। सबसे पहले तो आप ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं, पिछली जो वैकेंसी आई थी वो चौबीस पाँच दो हज़ार बाईस के डेट में आई थी, आपको वैकेंसी देखने को मिली थी। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे आ जाइए तो जिन छात्रों का यहाँ पर मेरिट लिस्ट में नाम था उन सभी का यहाँ पर दिखाया भी गया कि किन किन छात्रों का यहाँ पर नाम था और कौन कौन से ट्रेड थे, तो सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है और उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का भी डेट दिया गया। लेकिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में हम नहीं बात करेंगे, यहाँ पर हम बात करेंगे कि उनका जो कट ऑफ गया था वो कितना गया था। तो यहाँ पर आप ट्रेड देखिए, एसी मैकेनिक दिया गया, असिस्टेंट फ्रंट ऑफिसर मैनेजर दिया गया, computer operator cum programming assistant दिया गया, डीजल मैकेनिक है, डॉटमैन सिविल है, इलेक्ट्रीशियन है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, फीटर है, और यहाँ पर नीचे देखिए मशीनिस्ट है, और यहाँ पर मैकेनिक मोटर व्हीकल है, प्लम्बर है, इसके बाद यहाँ पर स्टेनो हिंदी है, इसके बाद टर्नर है और भी बहुत सारे ट्रेड है। तो चलिए सारी जानकारी आपको क्रम से देते हैं, स्टेप बाय स्टेप वीडियो को देख लीजिएगा। देखिए यदि बात करें एसी मैकेनिक का, तो एसी मैकेनिक में जनरल के लिए यहाँ पर अस्सी यहाँ पर चाहिए, अस्सी परसेंट आपका होना चाहिए, तब आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आएगा। इसके बाद असिस्टेंट फ्रंट ऑफिसर मैनेजर के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई करें तो पचास रहेगा तो भी आपका काम चल जाएगा, क्योंकि इसमें ज़्यादातर यहाँ पर जो फॉर्म अप्लाई नहीं किए जाते हैं और ज़्यादातर इसमें सीट भी खाली नहीं होती है। आपको तीसरे नंबर पर देखने को मिलता है computer operator cum programming assistant के अंतर्गत जो छात्र आईटीआई के उनका जनरल में पचहत्तर दशमलव पाँच जीरो होना चाहिए, एससी के लिए पचहत्तर दशमलव चार होना चाहिए, एसटी के लिए सड़सठ दशमलव छः सात होना चाहिए और ओबीसी के लिए यहाँ पर कम से कम आपका चौहत्तर दशमलव छः सात होना चाहिए। यही बात करें डीजल मैकेनिक छात्रों की, तो देखिए डीजल मैकेनिक के लिए यहाँ पर जनरल में यहाँ पर कुछ नहीं दिया गया और यहाँ पर एससी का देखेंगे तो आपको सतहत्तर दशमलव नौ देखने को मिल जाता है, एसटी का यहाँ पर बिल्कुल खाली है तो इसको छोड़ दीजिए। इसके बाद ड्राफ्टमैन सिविल का देखिए तिहत्तर दशमलव आठ आठ देखने को मिलता है और एससी का खाली है और एसटी का यहाँ पर चौवन दशमलव छः छः दिया गया है, ओबीसी का यहाँ पर इकहत्तर देखने को मिल जाता है। यही बात करें इलेक्ट्रीशियन का, तो देखिए सब कुछ यहाँ पर हटा देते हैं। सबसे पहले इलेक्ट्रीशियन का देखिए, क्योंकि सबसे जो हाई यहाँ पर जो लिस्ट जाती है वो इलेक्ट्रीशियन के छात्रों की जाती है। इलेक्ट्रीशियन में आप देखेंगे तो आपको अस्सी दशमलव आठ तीन देखने को मिल जाता है, किनका, जनरल के छात्रों का। यहाँ पर मैं स्क्रॉल करते हुए दिखा देता हूँ, ये देखिए, ये जो आपका खाना देखने को मिल रहा है ये जनरल का खाना देखने को मिल रहा है। इसके बाद यहाँ पर एससी का जो देखने को मिलेगा आपको इलेक्ट्रीशियन के, तो यहाँ पर देखिए अस्सी दशमलव जीरो चार। एसटी का आप देखेंगे तो तिहत्तर आपको देखने को मिल जाता है। ओबीसी का देखिए अस्सी दशमलव एक छः देखने को मिल जाता है। ईडब्ल्यूएस का बिल्कुल खाली है। इसके बाद यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक का देखिए जनरल का अठहत्तर दशमलव तीन तीन देखने को मिल जाता है। एससी का देखेंगे तो आपको अठहत्तर यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको एसटी का देखिए यहाँ पर उनसठ दशमलव पाँच नौ देखने को मिल जाता है। इसी तरह यहाँ पर आप फीटर का देखिए, फीटर के जो छात्र हैं वो यहाँ पर देखिए जनरल के लिए आपका इतना जाता है, एससी के लिए यहाँ पर इतना जाता है, एसटी के लिए यहाँ पर इतना है, और यहाँ पर ओबीसी छात्रों के लिए चौहत्तर दशमलव पाँच है। बाकी यहाँ पर जो छात्र आते हैं ईडब्ल्यूएस के अंतर्गत, ईडब्ल्यूएस का बहुत ही कम बनता है, पचास यहाँ पर बना गया है। इस तरह आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का आपका रेलवे में कट ऑफ बनता है। इतना आपका परसेंटेज है तो आप यहाँ पर सेलेक्ट हो सकते हैं, इससे कम है तो बहुत ही कम चांस होता है, क्योंकि ये जो आपका मेरिट लिस्ट निकाला गया ये तीसरे मेरिट लिस्ट में आपको देखने को मिलता है। तो डीबी आप यहाँ पर देख सकते हैं, DB three cut off marks ये आपका तीसरे में ये हाल है। तो पहला आप देखेंगे तो पहले में कम से कम आपका पंचानवे परसेंट से कम नहीं होना चाहिए, तभी आपका नाम आएगा, नहीं तो नाम नहीं आएगा। अब यहाँ पर बात करते हैं कि कैसे आप अपना कट ऑफ निकाल सकते हैं, अर्थात कैसे आप अपना परसेंटेज निकाल सकते हैं कि दसवीं और आईटीआई में हमारा इतना परसेंटेज है तो रेलवे के लिए यहाँ पर कैसे निकाला जाता है, कैसे मेरिट लिस्ट में नाम आता है। मान लीजिए साथियों आपका दसवीं में टेंथ में आपका कितना प्रतिशत है, अस्सी प्रतिशत है, ध्यान से बात को सुनिएगा। और यदि आपका आईटीआई में कितना प्रतिशत है, साठ परसेंट है। अब दोनों को काउंट कर दिए, कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर आपका हो जाता है एक सौ चालीस। कितना हो जाता है साथियों, एक सौ चालीस। यहाँ पर साठ और अस्सी, एक सौ चालीस। अब यहाँ पर क्या कर दीजिए, ये आपका दोनों परसेंटेज में ध्यान रखिएगा, तो दोनों को आप काउंट करेंगे तो एक सौ चालीस प्रतिशत हो गया, और एक सौ चालीस में आप क्या करेंगे, दो से आप भाग दे दीजिए, तो कितना आ गया साथियों, ये आपका आ गया सत्तर। तो इसी तरह आप अपना हाँ यहाँ पर दसवीं का और आईटीआई का दोनों काउंट करके आप परसेंटेज निकालिए कि आपका कितना परसेंटेज हो रहा है, तभी आपको समझ में आएगा कि हमारा नाम आएगा या नहीं आएगा। ऐसे ही आप कंफर्म कर सकते हैं। बाकी ऐसी वीडियो और भी देखने के लिए प्लीज़ वीडियो पर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जो भी नई वीडियो मैं लेकर आऊँ सबसे पहले आपके मोबाइल तक पहुँचे और उसका आप लाभ उठा पाएँ।